Everyone, a very very good afternoon. Welcome, welcome, welcome बच्चों. Welcome everybody. Let's begin the session. चलिए तो सभी लोगों का प्रैक्टिस सेशन में स्वागत है बच्चों, जो कि हम लोग बार्क यूकेपीएससी जैसे एग्जाम्स के लिए फोकस कर रहे हैं, बीईएमएल जैसे एग्जाम्स के लिए फोकस कर रहे हैं। तो यहाँ पे बच्चों आप सब लोग जानते हैं कि इन एग्जाम्स में प्रोडक्शन की वेटेज भी जो है वो अच्छी खासी है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ प्रोडक्शन के लिए इंपॉर्टेंट सेशन में डिस्कस करने वाला हूँ। आज कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लूंगा मैं, वो कि आपके फॉर्मिंग के, और मुझे जहां तक उम्मीद है कि आप फॉर्मिंग के रिवीजन के टच में भी नहीं होंगे। तो क्वेश्चंस को देखिएगा और अपने रिवीजन को वापस करने की कोशिश करिएगा। अगर आपने फॉर्मिंग अभी छोड़ा हुआ है या फॉर्मिंग रिवाइज नहीं किया है तो उसको करने की ज़रूरत है, यही सही समय है। तो उसी को जांचने के लिए, परखने के लिए आइए कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं और आंसर निकालने की कोशिश करते हैं। चलिए, बिल्कुल बिल्कुल बच्चों, रिजल्ट्स आने वाले हैं, ये अच्छी बात है। देखते हैं क्या क्या रिजल्ट आता है क्या नहीं। ये एनएचपीसी का क्या रिजल्ट है, मैंने तो अभी एनएचपीसी की साइट खोली तो for the post of a training, ये तो गेट वाला है, फिफ्थ फेज जो आया है ये तो गेट के थ्रू सिलेक्शन वाला है। और कोई भी है क्या एनएचपीसी जेई वाला? चलो खैर अभी देखेंगे इसे डिटेल में, तब लूंगा मैं सेशन। Let's start. चलिए बच्चों, तो यहाँ पे हमारा पहला, चलो क्वेश्चन पे आ जाए वापस फटाफट। आ गया रिजल्ट, नाइन नंबर से रह गया मेरा। ओहो, ये तो बड़ी बेकार खबर है। पच्चीस तारीख का आज जो विंडोज है उसमें है क्या ये? इसमें तो नहीं है। ये जो ट्रेनिंग इंजीनियर मैकेनिकल करके आया ये तो बीटेक वाला है जिसमें गेट के थ्रू सिलेक्शन होता है, ये तो वाली लिस्ट है। और कोई भी लिस्ट है तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा। बीएचएल का बिल्कुल हम लोग डिस्कस करेंगे आज। चलिए चलिए कोई बात नहीं, आइए डिस्कस करते हैं बच्चों पहले क्वेश्चंस को, उसके बाद फिर ये सारी बातें भी करेंगे। Let's begin with the question number one. देखिए पहला क्वेश्चन बच्चों आप लोग के सामने, लेट्स लेट्स बिगिन बच्चों। फर्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने वो क्या है कि mechanism of deformation in forming process. किसी भी फॉर्मिंग प्रोसेस में बच्चों डिफॉर्मेशन के मतलब जो शेप साइज चेंज होती है वो किस मैकेनिज्म के थ्रू होती है, ठीक है। स्लिप एंड ट्विनिंग कहेंगे, स्लिपिंग ओनली, ट्विनिंग ओनली या स्लिप ट्विनिंग एंड ट्विस्टिंग। बताएं बच्चों, फॉर्मिंग में जो शेप चेंजेस होते हैं वो बेसिकली किस तरह के मैकेनिज्म के वजह से होते हैं। तो शेपिंग, फॉर्मिंग में हम लोग जानते हैं बच्चों कि फॉर्मिंग जब भी हम करते हैं उसमें क्या होता है, ग्रेन मूवमेंट होता है, ग्रेन मूवमेंट होता है, ग्रेन का फ्लो होता है, फ्लो कह सकते हैं, ज्यादा सही वर्ड है, ग्रेन का फ्लो होता है कि फोर्स के डायरेक्शन में ग्रेन का फ्लो किया जाए, तो that action is basically slipping and साथ साथ होती है बच्चों ट्विनिंग। तो याद रखिएगा there is a slipping and twinning, both mechanism will responsible for the deformation in forming process. किसी भी फॉर्मिंग प्रोसेस में slipping and twinning is the most important part जिसकी हमारी फॉर्मिंग प्रोसेस होती है, जिसकी काफी बच्चों को यहाँ पे गलत हो गया है। चलिए कोई बात नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन में करेक्ट करने की कोशिश करें। The direction of friction during rolling from entry point to no slip point. बच्चों अब आपने रोलिंग अच्छे से पढ़ा है बच्चों कि रोलिंग में हमारा रोलर के बीच में हमारा जो होता है वो एंट्री पॉइंट से लेके हमारा नो स्लिप पॉइंट की अगर हम बात करें, नो स्लिप पॉइंट की अगर हम बात करें तो यू ऑल नो दैट कि उस बीच में हमारा जो डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शन होगा रोलिंग के दौरान वो क्या होगा, मूवमेंट के अगेंस्ट होगा। मान लीजिए रोलर ऐसे चल रहे हैं तो डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शन क्या होगा, मूवमेंट के अगेंस्ट होगा, अलोंग द मूवमेंट होगा, डाउनवर्ड होगा या depends on material of the sheet होगा। बताएं, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो कह रहा है entry point to no slip point बच्चों, entry point to no slip point, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। चलिए ये अच्छी बात है कि ये वाला क्वेश्चन अगर आपने सही किया है तो इसका मतलब आपको थोड़ा बहुत रिवीजन के टच में आप हैं, ये अच्छी बात है। और जो रिवीजन के टच में नहीं है वो ए आंसर करेगा इसका, और जो रिवीजन के टच में है, देखो मैक्सिमम लोगों ने ये ए आंसर भी कर दिया कईयों ने, दो तीन को छोड़ के, अब ए ए आ गया, तो ये बेकार बात है बच्चों। अगर आप ए आंसर कर रहे हैं तो मतलब आप टच में नहीं है कंसेप्ट के, ठीक है ना, आप टच में नहीं है कंसेप्ट के, आप बस लॉजिकली आंसर कर रहे हैं कि भैया फ्रिक्शन होगा तो मूवमेंट के तो अपोजिट ही होना चाहिए, ये सोच के आप आंसर कर रहे हैं, ठीक है ना। बट यहाँ याद रखिए अगर आपने मैकेनिज्म समझा है तो जब बात कर रहा है वो कि यहाँ पे किधर जो है, तो always it is along the direction of movement, along the direction of movement, that is along the movement. B is the correct answer, B is the correct answer, ठीक है ना। फ्रिक्शन बिल्कुल सही, बिल्कुल सही जसवीर ने जो कहा कि अगर मूवमेंट के अलोंग नहीं होगा फ्रिक्शन का डायरेक्शन तो शीट जो है आपकी वो ऑटोमेटिक फ्लो जो होता है शीट का, कि आपने अंदर नहीं फोर्स लगाना है इसको डालने के लिए, आपने बस उसको देना है यहाँ पे और वो उसके बाद अपने आप खींच लेगा। तो वो तभी पॉसिबल है जब आपका क्या हो, फ्रिक्शन जो हो वो अलोंग दी हो। क्लियर है? तो ये याद रखिए, मतलब रिवीजन में बिल्कुल नहीं है जो बच्चे इसको आंसर नहीं कर रहे थे सही। चलिए इन रोलिंग प्रोसेस, तो बच्चों सिर्फ यही समझना है आपको कि जो रिवीजन में नहीं है वो रिवीजन में लाएँ, उन चीज़ों को पढ़ें जिन चीज़ों के बारे में आज बात हो रही है। क्लियर है? बिकॉज ये वाला पेपर नहीं है एसएससी जैसा कि आप बोले कि प्रोडक्शन तो ना के बराबर आएगी, प्रोडक्शन अच्छी खासी पूछी जाएगी। अगला क्वेश्चन बच्चों, in rolling process neutral point location depends upon. Rolling process में न्यूट्रल पॉइंट लोकेशन जो है वो किस पे डिपेंड करती है बच्चों? डायमीटर ऑफ रोलर पे, फ्रिक्शन पे, एब्सोल्यूट ड्राफ्ट पे या स्पीड ऑफ ऑपरेशन पे। बस अब आपको यही मैच करने हैं। In rolling process neutral point depends on, जल्दी बताएँ न्यूट्रल पॉइंट जो है वो किस पे डिपेंड करता है? न्यूट्रल पॉइंट डिपेंड्स ऑन, कोई भी मेटल रोलिंग प्रोसेस है तो न्यूट्रल पॉइंट जो है बेसिकली किस पे डिपेंड करेगा? आप जानते हैं जब हम रोलिंग प्रोसेस पढ़ते हैं तो यू ऑल नो दैट कि दैट इज़ अ, जो हमारा यहाँ से कोई रोलर है, यहाँ से कोई रोलर है, ये आपने एंट्री कराई मान लीजिए और यहाँ से हम जो है वो एग्जिट कर रहे हैं, तो जो आपका प्लेन आता है बच्चों, ये सेंटर है मान लीजिए, ये सेंटर है रोलर का, तो आपको पता है यहाँ से लेके जहाँ हमारा न्यूट्रल पॉइंट आएगा ये प्लेन क्या कहलाता है? न्यूट्रल प्लेन कहलाता है। न्यूट्रल, देखो कंसेप्ट पूरा पढ़ना पड़ेगा जो पढ़ा रखा है आपको, पूरा डिटेल में मैंने पढ़ा रखा है आपको फॉर्मिंग में, ठीक है ना, और सर ने भी पढ़ाया होगा, अगर कोई इसने मेरे लेक्चर पढ़े हैं तो तब भी पढ़ा होगा और सर के पढ़े हैं तब भी पढ़ा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप सब लोग जानते हैं कि that is a neutral plane, तो वो यही कह रहा है वो किस पे डिपेंड करता है, तो आपको बता दूं बच्चों वो इन सभी पैरामीटर पे डिपेंड करता है, डायमीटर ऑफ रोलर हो, फ्रिक्शन हो, ड्राफ्ट हो, स्पीड ऑफ ऑपरेशन हो, that is 1 2 3 and 4, 1 2 3 and 4, it depends on all, it depends on all, ठीक है, बिल्कुल सही, जिन्होंने भी डी आंसर किया है बिल्कुल सही किया है। Next, angle of bite should be, angle of bite कितना होना चाहिए बच्चों? अब एंगल ऑफ बाइट पता है आपको, जो भी हम ये बना रहे हैं that is called angle of bite, जितना भी पोर्शन जो है वो अंदर जा रहा है that is called angle of bite, जितना भी कॉन्टैक्ट में है that is called angle of bite. अब वो एंगल ऑफ बाइट कितना होना चाहिए बच्चों, वो एंगल ऑफ बाइट हमारा रेंज क्या होनी चाहिए जल्दी बताइए, ये तो लगभग सही बता देने चाहिए सारे, बताएँ एंगल ऑफ बाइट क्या होना चाहिए बच्चों, रेंज। बिल्कुल सही, 2 to 10 degree, very important question है, 2 टू 10 डिग्री याद रखिएगा, ये पूछा जाएगा that angle of bite should be 2 to 10 degree के आसपास ये होना चाहिए in the range. Which one is, which one is assumption of a rolling, इनमें से कौन सा जो है वो रोलिंग का एजम्पशन है? Which one is the assumption of rolling, इनमें से कौन सा रोलिंग का एजम्पशन है?
इनमें से कौन सा एजम्पशन याद रखिएगा, रोलिंग के एजम्पशन याद रखिए बच्चों, बहुत क्वेश्चन एजम्पशन के ऊपर आते हैं रोलिंग के, ठीक है ना। इनमें से कौन सा रोलिंग का एजम्पशन है पूछ रहा है। तो पहला है coefficient of friction is always same, no roll separating forces are acting, width of strip remains same या प्लेन स्ट्रेस। तो आप लोगों ने देखा है जब भी हमने रोलिंग के केस में कोई फॉर्मूले लगाए हैं, जैसे कि हम बोलते हैं रोलिंग में कि delta H is equals to, हम बोलते हैं डेल्टा ओरिजिनल एच कितना है माइनस एच एफ फाइनल कितना है, ये निकालते हैं ना, जिसका फॉर्मूला हमारा ये भी निकल के आता है D one minus cos alpha, ठीक है ना। तो ये जो हम लेते हैं फॉर्मूला बच्चों, इसमें आप देख रहे हो कि हम सिर्फ सामने वाली डायमेंशन लेते हैं कि ये रोलर है हमारा जो एच ओ का था साइज का, अब ये रोलर यहाँ से गया, मतलब जो हमारी शीट है वो एच ओ हाइट की थी और यहाँ से जो है गया हमारा ये एच एफ हो गया घट के। हमने कहीं से भी इसकी वाली डायमेंशन का जिक्र नहीं किया, ठीक है ना, कि इधर को डायमेंशन क्या है या शीट की क्या है, मतलब विड्थ, विड्थ को हम पहले भी और बाद में भी कांस्टेंट मान के चल रहे हैं, समझ रहे हैं ना। जबकि जब ये दबेगा तो ऑब्वियसली बात है विड्थ तो बढ़ेगी बढ़ेगी, ठीक है ना, लेकिन हम विड्थ को कांस्टेंट मान रहे हैं, हम कह रहे हैं लेंथ बढ़ रही है आगे, हम कह रहे हैं अगर ये दबता भी है तो इससे लेंथ बढ़ती है, हम विड्थ को कांस्टेंट मान के चल रहे हैं। तो बिल्कुल सही बच्चों, यही याद रखिएगा, width of strip remains same. हम यहाँ पे एज्यूम करके चलते हैं कि जब हम उसे दबा रहे हैं तो उससे सिर्फ लेंथ आगे बढ़ रही है, विड्थ नहीं, ठीक है। समझ में आया बच्चों बात? ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The cold rolled sheet and plate are generally made by which, which roll mill? Cold rolled sheet and plate are generally made by which roll mill? अब बच्चों यहाँ पे जो हमारी कोल्ड रोल्ड शीट बनती है, मतलब कोल्ड फॉर्मिंग से जो हमारी शीट तैयार होती है, और प्लेट, शीट की बात कर रहे हैं जो पाँच एम एम से कम है, और हमारी प्लेट की बात कर रहे हैं जो ज़्यादा है, तो ये जो हमारी तैयार होंगी वो हमारी किस तरह की मिल में तैयार होती है बच्चों, ये आपसे पूछ रहा है। टू हाई मिल से, थ्री हाई मिल से, फोर हाई मिल से या क्लस्टर मिल से। ये आसान है बच्चों ये क्वेश्चन भी। शीट्स आप तैयार कर रहे हैं तो that will be done by किस तरह की मिल से तैयार होंगी, तो दैट इज डन बाय, बताएँ बताएँ, cluster rolling, cluster rolling, cluster rolling की फोर हाई मिल करें। देखो कम ज़्यादा तो होगा ही रोलिंग, ऑब्वियस सी बात है, रोलिंग कम तो होने से रही, रोलिंग तो ज़्यादा से ज़्यादा ही होगी, ठीक है ना।
ठीक है, लेकिन याद रखिए बच्चों, क्लस्टर का मेन हम पर्पस समझ रहे हैं आप, क्लस्टर का क्या होता है मेन। सब क्लस्टर क्लस्टर आंसर कर तो रहे हैं, क्लस्टर हमारा किसके लिए होता है जरा बताएं। क्लस्टर, क्लस्टर में अरेंजमेंट क्या होता है रोल्स का, ये बताएं सबसे पहली वही चीज़ तो जो इम्पोर्टेंट है, जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि आप क्लस्टर का रोल बताएं पहले, क्लस्टर का रोल क्या होता है, क्लस्टर किसको कहते हैं, जहाँ इकट्ठे रोलर होते हैं, मतलब कुछ ऐसे जैसे कि मान लीजिए रोलर लगे हैं, ये रोलर लगा है, इसके पीछे एक और लगा है, इसके पीछे एक और लगा है, ये, ठीक है ना, हमने ऐसे करके रोलर लगाए हैं ताकि जो हम जो है जो दा ज़्यादा दबाव जो है वो लेके क्रिएट कर सके। यही तो होता है क्लस्टर, ठीक है ना, यही होता है कि नहीं होता है बताओ, आपको कुछ और दिमाग में हो तो बताओ, ठीक है ना, यही होता है। और इसी में क्लस्टर में मतलब ऐसे कई सारे, और जब हम बोल रहे हैं two high mill, three high mill, four high mill, तो इनका मतलब क्या हुआ, इनका मतलब यही हुआ जैसे कि अब हम यही बोलूँ मैं कि फोर हाई मिल, तो फोर हाई मिल का मतलब क्या हुआ कि एक रोलर ये लगा है, अब इसी के पीछे जो है हमने दो रोलर और लगा दिए बड़े बड़े, अब ये फोर हाई मिल हो गया। तो ये दोनों काम या इस तरह के काम हम कर क्यों रहे हैं, हम कर रहे हैं that is bye काय के लिए, हम काय के लिए कर रहे हैं, ताकि हमारा सेपरेटिंग फोर्स जो है, जो सेपरेटिंग फोर्स है उसको कंट्रोल में ला सके हम लोग, ठीक है ना। तो जब हम यहाँ पे बात करते हैं बच्चों, तो यहाँ पे समझ लीजिए जो भी बड़े साइज की हमारी रोलिंग होती है, जहाँ पे भी बड़े साइज की रोलिंग करनी होती है, वहाँ पे हम इस तरह की मिल्स का या इस तरह के रोलर अरेंजमेंट का प्रयोग करते हैं, जहाँ पे भी हमें इस तरह की बड़ी वो करनी होती है। और ये समझ लीजिए चार से ज़्यादा रोलर जब यूज़ होते हैं तो हम उसे फिर जैसे पाँच या छः, तो हम उसे क्लस्टर में गिन लेते हैं। तो क्लस्टर मिल और इसमें कुछ फ़र्क नहीं है, बस यही है कि यहाँ एक क्वांटिटी फिक्स है फोर, क्लस्टर में फोर से ऊपर जितने भी आएंगे वो क्लस्टर में आएंगे, फोर से ऊपर जितने भी आएंगे वो क्लस्टर में आएंगे हमारे, ठीक है ना। तो जितनी भी शीट वगैरह हैं वो आप इसमें भी कट कर सकते हो, इसमें भी कर सकते हो शीट फॉर्म, और इसमें भी कर सकते हो। सर एक रोलर के ऊपर, हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, ठीक है ना। तो इसलिए याद रखिएगा ये सभी अरेंजमेंट जो हैं वो हमारे एक ही पर्पस के लिए हैं। बस यही है कि जब जैसे हम क्लस्टर की जगह पे एक कंटिन्यूअस रोल मिलाता है, कंटिन्यूअस होता है कि जब आप किसी शाफ्ट में अलग-अलग जगह पे अलग-अलग क्रॉस सेक्शंस क्रिएट कर रहे हो साइजेस के, तो तब हम क्लस्टर कंटिन्यूअस लेते हैं। तो यहाँ पे इसलिए यहाँ पे आप आंसर जो है वो कई जगह पे कंफ्यूजन ये भी दिया रहता है, लेकिन अगर ये ऑप्शन नहीं है तो ठीक है ना, तो इसलिए आंसर यहाँ पे ये भी चल जाता है, ये भी चल जाता है, बट आपको अपने पेपर के हिसाब से सही आंसर करना है। तो you can answer cluster mill, you can answer cluster mill. Sir cold में रिक्वायर्ड फोर्स तो ज़रूरत होगी ना सर? बिल्कुल होगी, वो तो मेटल की अपनी उस पर भी डिपेंड करता है ना, कौन सा मेटल कितना ज़्यादा मेलिएबल है उतना आसानी से वो डिफॉर्म हो जाएगा। क्या चीज़? हाँ, अब जैसे मैंने फोर हाई मिल बोला आपको, अगर मैं आपको थ्री हाई मिल बोलूँगा तो कहाँ अरेंजमेंट जाएगा? फोर में तो आप समझ रहे हैं कि एक के ऊपर एक हो जाएगा। थ्री हाई मिल अगर मैं किसी को बोलूँ तो थ्री हाई मिल मतलब क्या हुआ? कई बच्चों को समझ नहीं आता कि चलो चार तो सब समझ में आ रहा है हमारे कि एक दो तीन चार, लेकिन थ्री हाई मिल बोलूँगा तो कैसे लगाएंगे सर, ये तो ऑड इवन हो गया। तो थ्री हाई मिल जनरली दो प्रोडक्ट के लिए यूज होती है, सिंगल के लिए नहीं, क्योंकि देखो एक दो और तीन, अब ये हमारी जनरली थ्री हाई मिल की जब हम बात करते हैं तो ये दो प्रोडक्ट के लिए यूज होती है। मतलब एक आपने यहाँ से यहाँ किया रोल और दूसरा यहाँ से यहाँ किया बच्चों रोल, एक क्योंकि डायरेक्शन अपोजिट होगी ना तो दोनों एक टाइम पे, तो एक इस साइड और एक इस साइड चलेगा, एक इस साइड चलेगा और एक इस साइड चलेगा। तो ये हमारी थ्री हाई मिल हुई, ये हमारी थ्री हाई मिल हुई। थ्री हाई मिल जनरली हमारे दो प्रोडक्ट को एक साथ मिलिंग करने, एक साथ जो है वो रोल करने के काम आती है, ठीक है ना। तो थ्री हाई मिल का प्रयोग जो है इस तरह होता है। बाकी फोर से लेके आपका जो ऊपर है वो हमारा सब सिंगल के लिए यूज होगा, ठीक है। Symmetrical cup shape products are made by which forming process? Symmetrical cup shape product are made by which forming process? बहुत अच्छा क्वेश्चन बच्चों, बहुत बार पेपर में आया भी है। कहीं पर अगर हम सिमेट्रिकल कप बना रहे हैं तो बताइए किस प्रोसेस के लिए इससे जो है हम लोग इसे तैयार करेंगे? रोलिंग से, स्पिनिंग से, डायरेक्ट एक्सट्रूजन से या सिंकिंग से? जल्दी बताएं, जल्दी बताएं किससे जो है हम लोग इसे तैयार करेंगे। हम्म, बी स्पिनिंग से, बिल्कुल सही है बच्चों। अगर आप कप बना रहे हैं that is easy for spinning process. Spinning process में क्या है कि मान लीजिए आपने कोई प्रोसेस में यहाँ प्लेट, प्लेट जो है वो लगाई है, अब आप इसे रोटेट कर रहे हैं अबाउट सम एक्सिस, उसके बाद आप लोग जो है वो अपना टूल का प्रयोग करते करते इसे डिफॉर्म कर रहे हैं और ये धीरे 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 ऑटोमेटिकली इस शेप में कन्वर्ट हो जाएगा। ऐसे से ऐसे डिफॉर्म करके ये इस शेप में कन्वर्ट हो जाएगा और हम इसे फ्लो कराते रहेंगे। That is the process called spinning, that is the process called spinning, जिससे हम डेकोरेटिव आइटम, फ्लास्क, ठीक है ना, कप्स, ये सब क्रिएट कर सकते हैं। क्लियर है? चलो अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट बच्चों, बहुत पेपरों में आया हुआ है, देखते हैं कितने बच्चे इसका सही आंसर करते हैं।
Hollow plunger is used in which of the following extrusion process, जल्दी बताएं। Hollow plunger is used in which of the following extrusion process, बताएं। Hollow plunger is used in which of the following extrusion process, बताएं बच्चों। ये तो बता देंगे हॉलो प्लंजर यूज कर रहे हैं बच्चों। हॉलो प्लंजर देखो, अब जिससे प्रेस करो, जनरली जो पिस्टन जैसा सिस्टम होता है किसी भी सिस्टम में, अगर पिस्टन जैसा सिस्टम हो रहा है तो पिस्टन जैसे सिस्टम को हम सॉलिड रखते हैं, लेकिन अब बताइए कौन सा ऐसा है जिसमें हम इसे हॉलो रख रहे हैं, कौन सी प्रोसेस होगी ये, बहुत आसानी से बता सकते हैं आप। सर एनएचपीसी में आपका पढ़ाया हूँ, गौरव पटेल, बिल्कुल स्टूडेंट एनएचपीसी में हो गया है। रियली? प्लीज बच्चे अपने टेलीग्राम में इंफॉर्मेशन भेजो, आफ्टर वेरीफाई, आपकी पूरी इंफॉर्मेशन वेरीफाई करने के बाद ही हम आपके साथ सेलिब्रेट करेंगे। लो एक और बच्चे का कमेंट आ गया सर टेलीग्राम में, मेरा भी हो चुका है, best teacher ever mechanical field. देखें क्या बोल रहा है बच्चा। Sir NHPC result declared, I got selected, you are the best teacher. चलो बहुत बढ़िया बच्चों। राजेश, लो भाई बच्चों के रिजल्ट आने लग गए, तो अपने सिलेक्शन तो लाइक ऑलवेज बच्चों हमारे सिलेक्शन तो सीधा सीधा आते ही है, है ना। तो देखो 21वें नंबर पे ही बच्चे का नाम है। तो ये सब चीज़ें कोई झूठ थोड़ी ना है, हमें कहीं से कुछ ऐसा करने की ज़रूरत ही नहीं है कि बच्चे कहाँ से इकट्ठे करे हुए सिलेक्शन वाले। हमने देखो ऑनलाइन में तो आप कर ही नहीं सकते, आप खुद ही सोचो ना, जो बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म हैं सब मार्केटिंग कर सकते हैं, ठीक है, और कुछ भी करके टॉपर्स आ सकते हैं, लेकिन हम तो कुछ भी नहीं, बच्चे अपने आप ही मैसेज करके जिम्मेदारी से पढ़ते भी हैं, कोर्स भी लेते हैं, पढ़ते भी हैं, यूट्यूब से भी पढ़ते हैं, और रिजल्ट अपना प्रॉपर अपनी लिस्ट वगैरह जैसे, मतलब जितने सिंसियरिटी से हमने बच्चे तैयार कर रखे हैं ना, मुझे अच्छी बात ये लगती है कि ये लाइफ टाइम के लिए सिंसियर हो चुके हैं बच्चे। अगर वो हमसे तरीके से ना भी बताएं तो क्या फर्क पड़ने वाला, हम कहाँ पकड़ पाएंगे उन्हें। लेकिन ये बच्चों की सिंसियरिटी तो है कि मैंने प्रॉपर पढ़ा है, फिर हमने जैसा सिखा रखा उन्हें कि अपना रिजल्ट प्रॉपर भेजो, तो वो प्रॉपर हाईलाइट करके देखो ये रिजल्ट आया, मैं कैसे दिखाऊं तुम्हें अपना सिस्टम को। काश मैं ऐसा पूरा अल्टा, मतलब खुशी इस बात की होती है, मैं तो कुछ भी उठा लूँ यहाँ पे, पर बहुत दिल खुश हो जाता है ये सिलेक्शन देख के, क्योंकि इसी के लिए सब कुछ है, ठीक है ना। वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया भाई, जिसका भी सिलेक्शन आया है बहुत अच्छा। और ये वो बच्चे नहीं हैं जो हल्के फुल्के वाले हैं, ठीक ठाक बच्चे हैं। तो एक सिलेक्शन यहाँ आया है गौरव पटेल जी का, एक सिलेक्शन अभी टेलीग्राम में आया है राजेश जी का। एक और मैसेज चलो तुरंत आ गया, Very good very good. तो बच्चों देखो, ये अब एनएचपीसी हो या कोई भी एग्ज़ाम हो, मेरे को इतना फ़र्क नहीं पड़ता, मेरे को बस मेन मतलब है कि बच्चा सेटल और सिलेक्शन आ जाना चाहिए, तो बहुत बढ़िया है। बस देखो कंटेंट की सारी वैल्यू है बच्चों, हम कुछ अलग तो कर नहीं रहे हैं। मैं तो तीस चालीस मिनट पढ़ा के निकल जाऊंगा, लेकिन आप मेरी जगह देखोगे तो दूसरे प्लेटफॉर्म में लोग दो दो तीन तीन घंटे भी पढ़ा रहे हैं, ठीक है ना, मेहनत कर रहे हैं सभी लोग। लेकिन मेरे को मेन मकसद क्या है, मेरे को मेन मतलब है कि किससे सिलेक्शन आ रहा है, कंटेंट से आ रहा है। जो हमने कंटेंट की छटनी करी है ना इतने सारे सोर्सेज से, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस तरह से बच्चों को कंसेप्ट पढ़ाया गया है, उनसे वो जो चीज़ें याद है उन्हें, एक बेसिक, वो बेसिक जो याद है ना वो सबसे इंपॉर्टेंट है। रिवीजन जिस तरह से हुआ है कि बच्चे को रिवीजन के थ्रू जल्दी जल्दी उसका बेसिक कवर हो जाता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट। मतलब वही वाली बात है ना कि मैंने आपको तैयार कर दिया तो आपके लिए बेसिक क्वेश्चन का आंसर करना कोई मुश्किल नहीं होता, बस वही मेन तैयारी है बच्चों। Very good very good. हाँ देखो एनएचपीसी का जब मैंने पेपर डिस्कस किया था तब मुझे पता है तुम लोगों ने बहुत मैसेज किए थे कि सर बड़ा दुख हुआ कि हम ये पेपर नहीं दे पाए, क्योंकि पेपर आप लोगों के बिल्कुल ग्रिप में था वो, और बहुत अच्छा अभी, इसलिए बोलता हूँ बच्चों, एक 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 वो आए वैकेंसी आए या सौ वैकेंसी आए, आपके पास पेपर होने चाहिए, सारे पेपर भरो, मत लो मेरी टेस्ट सीरीज, लेकिन उस पैसे से पेपर भर लो, ठीक है ना, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। देखो वही वाली बात है कि मुझे तो खर्चा चलाना है, खर्चा नहीं चल रहा है तो मैं किसी के यहाँ पढ़ाने लग जाऊंगा, फिर यही होगा, लेकिन मेरा तो चलता रहेगा ना कुछ ना कुछ करके अपना सर्वाइवल, कोई दिक्कत नहीं है। इतने प्लेटफॉर्म है, किसी को भी बोल दो कि मैं आपके यहाँ एक घंटा पढ़ाऊंगा तो वो मेरे मेरी जीविका निकालने लायक तो मुझे दे ही देगा। तो इसीलिए आपको भी मैं यही कहता हूँ कि इतनी टेंशन ये मतलब सारा ये करो कि पेपर का फॉर्म तो ना छोड़ो, कम से कम ये सौ दो सौ तीन सौ पाँच सौ रुपये के चक्कर में पेपर का फॉर्म मत छोड़ा करो, फॉर्म भर दिया करो, नहीं तो तैयारी करने का फ़ायदा क्या है, ठीक है। और मुझे पता है बच्चों शॉर्ट नोट्स और एक एक थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मैं और दे दूँ बच्चे, अब क्या बोलूँ मैं, ये बोलना भी नहीं चाहिए ये बात, लेकिन थोड़ी सी बताने भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि है तो अनएथिकल। अनएथिकल ऐसे कि मैं शॉर्ट रिवीजन वगैरह आपको करवाता हूँ, यूट्यूब में भी मैंने बहुत करवाए हुए सेशन, उसमें भी कराए। काफ़ी सारे बच्चे ऐसे हैं, मतलब कई बच्चे जो उन सेशन से, कोई ऐप से, कोई यूट्यूब से लेके हमारी पीडीएफ में हॉलमार्क हुलमार्क लगा के बढ़िया से सेल कर रहे हैं इधर उधर, ठीक है ना, और पैसे भी ऑब्वियसली बात है कमा रहे होंगे। तो पता तो हमें सबका चल जाता है क्योंकि आ जाती है इन्फॉर्मेशन। इवन अभी रिसेंट एक बच्चे ने तो बहुत अच्छा चैनल बना के बहुत अच्छे अपने नाम नूम बढ़िया कर रखा है। अच्छा, तो मुझे भी खुशी हुई, मैंने कहा लेक्चर, उसने लेक्चर भी भेजे थे मुझे कि सर मैं पढ़ाता हूँ, मैंने कहा बहुत बढ़िया है, अच्छा पढ़ा रहा है, सब कुछ बहुत बढ़िया।
लेकिन उसके बाद उसने सारा स्टडी मटेरियल जो हमसे लिख, हमारा कोर्स ले रखा है, हमारे कोर्स लेने के बाद वो अपना चैनल चला रहा है, फिर वहाँ से कोर्स बेच रहा है और सेम सारी पीडीएफ उठा के अपना हॉलमार्क लगा लगा के पूरा पूरा स्टडी मटेरियल बेच रहा है। और फिर मैंने जब बच्चों ने मुझे बताया तो मैंने चेकआउट कर लिया, तो चेकआउट किया तो देखा तो सारे टेलीग्राम में हमसे ही मांगा हुआ है कि भाई मुझे वाली पीडीएफ दो, वाली पीडीएफ दो। ये बेचारे बच्चा समझ के देते रहे देते रहे और वो हॉलमार्क हटा हटा के पूरा कोर्स बेच रहा है। तो कोशिश ये करिएगा बच्चों कि इस तरह की चीज़ों में ना पड़े। अब मैं कुछ कह तो ज़्यादा नहीं सकता इस चीज़ पे, लेकिन आप जो बच्चे सेल करते हैं या कुछ करते हैं, हमारा भी सोर्स ऑफ इनकम यही है बच्चे, और यहाँ 20-22 लोगों की सैलरी इसी चीज़ पे डिपेंडेंट है, ठीक है ना। तो ये अगर कहीं इफेक्ट होती है, वैसे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मेरी पढ़ाई हुई चीज़ का कुछ क्या कर रहा है, क्योंकि मेरे हिसाब से तो पढ़ ही रहा है जो भी ले रहा होगा। लेकिन अनएथिकल ये है कि जो 20-22 लोगों की सैलरी जा रही है वो कल के दिन नहीं जा पाएगी, तो हमको संक्षिप्त करना पड़ेगा अपना, और कुछ नहीं। लेकिन यहाँ बच्चे कोचिंग वाले इलाहाबाद में 2-3 कोचिंगों के ऐसे नाम आए हैं जो यहाँ से कंटेंट ले रहे हैं और खुलेआम वो तो, वो तो बेचारे वाटरमार्क भी नहीं हटा रहे, वो वैसे ही दे रहे हैं कि हमारा ही है बोल के। तो ठीक है, क्या करें यार अब। तो मैं बस रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ कि ऐसी चीज़ें अगर आपको कहीं कहीं मिलती है तो कोशिश करें ना लें इस तरह की चीज़ें, ताकि हमारा थोड़ा सा और लंबा समय चल सके आपके साथ, ठीक है। तो hollow plunger is use in which of the following process. तो एक्सट्रूजन, तो बच्चों मैंने आपको बताया था डायरेक्ट एक्सट्रूजन और इनडायरेक्ट हो, हाइड्रोस्टैटिक हो, तो जब आप फॉरवर्ड एक्सट्रूजन करते हैं या इस तरह का कुछ करते हैं तो आप हमेशा प्लंजर, जबकि आप प्लंजर को हॉलो करके जब वहाँ से मेटल एक्सट्रैक्ट करते हैं तो that is called indirect extrusion. उसको क्या बोलते हैं? इनडायरेक्ट एक्सट्रूजन बोलते हैं। That is called indirect extrusion. GATE के लिए भी कुछ करो, गेट के लिए मैं करने को तैयार हूँ बच्चों, लेकिन क्या है ना, गेट में मेहनत ज़्यादा है और हमें कुछ खास मिलने नहीं वाला उसमें गेट में, जहाँ तक मेरे को उम्मीद है। मैं कुछ और सोच रहा हूँ गेट के लिए, अब मैं बोल दूँगा तो फिर थोड़ा सा मेरे को प्रेशर बन जाएगा, नहीं तो मैं बोलना चाहता हूँ कि अगर मेरा ज़्यादा अच्छा पता है क्या है, चलो मैं इसको इन बातों को ना किसी दिन <laughs> अलग से लाइव सेशन बोलूँगा, क्लास में बोलना ठीक नहीं है ये बातें, बच्चे मिसगाइड होते हैं। चलो इधर आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अब। ठीक है, ठीक है, ये, अ, हमने इतनी बातें कर ली सिर्फ, अ, सिलेक्शन के खुशी में, इतनी बातें करने का कोई सीन नहीं है, क्लास करते हैं, ठीक है। Two taper rollers and a mandrel are used to make seamless tube by following process. Two taper rollers, दो टेपर रोलर हैं हमारे, and a mandrel are used to make seamless tube by following process. अब देखो बच्चों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कि दो टेपर रोलर और एक मैंड्रिल का प्रयोग करके, ठीक है, हम सीमलेस ट्यूब क्रिएट करते हैं। बताइए इनमें से कौन सी प्रोसेस है? स्वैगिंग से, स्क्रू रोलिंग से, रोल पियर्सिंग से या रोल स्पिनिंग से? जल्दी बताएँ।
जल्दी बताएं। That is called tube. Tube create करनी है बच्चों तो याद रखिएगा ट्यूब क्रिएट करनी है तो वो अंदर से हॉलो होनी चाहिए, मतलब ट्यूब मतलब पियर्सिंग, याद रखिएगा ट्यूब मतलब हॉलो होनी चाहिए, तो बीच का पोर्शन जो है वो कट होना चाहिए, that is called piercing. तो याद रखिएगा it is called roll piercing, it is called roll piercing. ये रोलिंग की तरह ही होती है, बस सामने जो हमारा सेक्शन है उसमें कुछ इस तरह रहेगा कि ट्यूब जब यहां से आएगी तो इस तरह से हॉलो ट्यूब क्रिएट होती जाएगी। तो बस इस चीज का याद रखिएगा, जो मैंड्रिल का प्रयोग है वो यही है, सामने से लगा के जिससे हॉलो ट्यूब क्रिएट हो सके। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Components made by dash process have higher strength. Component made by dash process have higher strength. Hot rolling, forging, hydrostatic extrusion, cold rolling. Hot rolling, forging, hydrostatic extrusion, cold rolling. तो that is called our cold rolling. Components made by dash process having higher strength. Components, दिमाग नहीं चल रहा है पीयूष, ज्यादा प्रेशर मत लो बेटा। जीवन में जो चीजें छूट जाती हैं अपने किसी वजह से या किसी भी कारण के, उस पर फिर हम सोचते नहीं रहते उसके बारे में। अब ये ध्यान रखो कि आगे जो अपॉर्चुनिटीज आएगी तो देखो उस दिन भी तुम्हें दुख था ये जब पेपर देखा था तुमने कि अरे सर नहीं भरा, लेकिन वही है ना कि जब साथ वाले का हो जाता है तो दुख और बड़ा हो जाता है, तो वही हो रहा है अभी। तो इसलिए इतना टेंशन नहीं लेते, अगले वाले पे फोकस करो कि आपके जो पेपर है वो कैसे भी करके निकले। बहुत बच्चे होके गए मेरे आंखों के आगे से, बच्चे जो कंटिन्यूस लगे रहे लगे रहे लगे रहे लगे रहे, नहीं हुआ नहीं हुआ नहीं हुआ, फिर एक दिन हो गया। ठीक है ना। Hot rolling, forging, hydrostatic extrusion, cold rolling. ठीक है, तो component made by dash process having higher strength. तो अगर हायर स्ट्रेंथ आपको चाहिए बच्चों तो आपको क्या करना पड़ेगा, स्ट्रेन हार्डनिंग क्रिएट करनी पड़ेगी। स्ट्रेन हार्डनिंग हमारी किससे होगी, स्ट्रेन हार्डनिंग जो है वो हमारी किससे होगी, that is by cold rolling, that is by cold rolling. वो हमें क्रिएट करनी पड़ेगी कोल्ड रोलिंग से। Next question, the end of wire is made pointed to make possible wire drawing by which process. बताएं बच्चों, the end of wire is made pointed to make possible wire drawing by which process. अब यहाँ पे आपको देखो क्या आ रहा है, थोड़ा क्वेश्चन डिफरेंट सा है कि वो कह रहा है जो वायर का एंड है उसे हमें पॉइंटेड बनाना है to make possible wire drawing, इनमें से किस प्रोसेस का प्रयोग करके। अब पॉइंटेड करना है बच्चों तो याद रखिएगा आपको आगे से कंप्रेस करना है, and that is the process of swaging, that is the process of swaging. Clear है, इसको हम क्या बोलेंगे, that is the process of swaging. Forging के क्वेश्चन जरूर करके जाएगा बच्चों, फॉर्जिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में आना ही आना है। Which one is metal stretching process, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इनमें से कौन सा मेटल का स्ट्रेचिंग प्रोसेस है बच्चों, जल्दी बताएं। अपसेटिंग, रोल फॉर्जिंग, एम्बॉसिंग या लेंसिंग, जल्दी बताएं। इनमें से कौन सा मेटल का स्ट्रेचिंग प्रोसेस है बच्चों, स्ट्रेचिंग प्रोसेस ऑफ मेटल जल्दी बताएं, स्ट्रेचिंग प्रोसेस ऑफ मेटल इनमें से कौन सा है? Stretching process of metal, metal stretching process, upsetting, upsetting तो नहीं है तो ये तो कट कर दें हम लोग। रोल फॉर्जिंग, स्ट्रेचिंग प्रोसेस बच्चों, एम्बॉसिंग या लेंसिंग बताइए, दैट इज कॉल्ड एम्बॉसिंग बच्चों, दैट इज कॉल्ड एम्बॉसिंग, मेटल को स्ट्रेच करना, ठीक है ना, एम्बॉस करना, ठीक है, दैट इज कॉल्ड एम्बॉसिंग, ठीक है। अगला क्वेश्चन जरूर बताइएगा, अगेन इंपॉर्टेंट है। To increase the fatigue resistance which metal forming process use. बच्चों पता नहीं कितनी बार डिस्कस किया है ये कि फटीग रेजिस्टेंस को बढ़ाना है, ये भी मैंने कल भी डिस्कस किया था, तो हमें इनमें से कौन सी प्रोसेस, अच्छा वो एसएससी मेंस में किया था डिस्कस, कौन सी प्रोसेस का जो है वो प्रयोग किया जाएगा, तो that is called, that is called short pinning. बहुत बार डिस्कस हुआ है कि फटीग लाइफ को बढ़ाने के लिए, फटीग स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए we use a short pinning process, we use a short pinning process. Next question है, which of the following process lateral flow of metal is restricted, जिसमें बच्चों इनमें से कौन सी प्रोसेस में मेटल का लेटरल फ्लो, मतलब अगर मेटल को हम इस डायरेक्शन में फ्लो करा रहे हैं तो उस डायरेक्शन में फ्लो जो है वो नहीं होने दिया जाएगा, रोका जाएगा। इनमें से कौन सी प्रोसेस में मेटल का lateral flow, very important question बच्चों, मेटल का लेटरल फ्लो जो है वो हमारा, मेटल का लेटरल फ्लो जो है वो रेस्ट्रिक्ट किया जाता है, बताएं। Embossing, coining, roll forming, stretch forming, बताएं बताएं। बिल्कुल सही, coining. Coining is the process. Jin process का मैं नाम ले रहा हूं उनको जरूर देख के जाना अगर वो याद नहीं आ रही है आपको, ठीक है ना, ठीक है। कॉइनिंग इज द प्रोसेस जिसमें हमारा कोई भी लेटरल हम लोग फ्लो जो है वो नहीं होने देते हैं। Which is not a characteristic of a hot working process, किसी हॉट वर्किंग प्रोसेस का कैरेक्टरिस्टिक कौन सा नहीं है बच्चों, नहीं पूछ रहा है, ठीक है ना, कौन सा कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। Elimination of internal cracks, hot working करोगे बच्चों तो रिक्रिस्टलाइजेशन होगा, तो जिससे एलिमिनेशन हो जाएगा, ये सही है। स्ट्रेन हार्डनिंग, स्ट्रेन हार्डनिंग नहीं होगा, ये किसमें होता है, ये कोल्ड फॉर्मिंग में होता है बच्चों, ये कोल्ड फॉर्मिंग में होता है, हॉट में नहीं, ठीक है ना। तो यही आंसर होना चाहिए वैसे तो। Oxide layer formation, grain refinement, तो बाकी सब सही है। जो नहीं है कैरेक्टर वो है स्ट्रेन हार्डनिंग, इसका भी हमने जिक्र किया भी था, ठीक है। Next question, anvil is generally made by, anvil is generally made by high carbon steel, mild steel, cast steel या हाई एलॉय स्टील। तो एनविल जनरली हमारी किससे बनाई जाती है बच्चों, एनविल जो हम यूज करते हैं वर्कशॉप में, सर एनटीपीसी में जहाँ नंबर से रह गया हो, रहने वाले भी बहुत बच्चे, मतलब देखो ना हमारे अच्छी बात कितनी है बच्चों, कितने सिलेक्शन हमारे आते हैं मैकेनिकल में make it easy के, कल आपको दिख जाएगा इतने सिलेक्शन आते हैं, उसके बाद भी बहुत बच्चे ऐसे हैं जो तीन चार नंबर से रह गए, तो मतलब कितने और सिलेक्शन अभी आने को बेचारे वेट कर रहे थे, मतलब आ सकते थे, ठीक है ना। तो याद रखिए बच्चों यहाँ पे anvil is generally made by, तो मेड बाय क्या आएगा आपका, कास्ट स्टील या हाई अलॉय तो नहीं होता है, ठीक है ना, स्टील कास्ट स्टील ही होगा या फिर आपका हाई कार्बन स्टील होगा, तो यही कंफ्यूजन रहता है। तो हाई अलॉय स्टील नहीं बच्चों, तो ये आप कास्ट स्टील जो है वो ज़्यादा करेक्ट आंसर है, ठीक है ना, हाई कार्बन स्टील की जगह पे। Which hand tool is use to draw out the material to make a neck, तो बच्चों कौन सा हैंड टूल यूज होगा अगर हमें नेक क्रिएट करनी है, बताएँ, अगर हमें नेक क्रिएट करनी है तो कौन सा हैंड टूल जो है वो यूज होगा। अच्छा क्वेश्चन है। Ball pin hammer, savage block, fuller या स्वेजेस। तो बच्चों अगर आपको फिगर भी ध्यान है तो आपको ये बता रखा है, बताइए, बहुत आसान है इसका आंसर करना अगर आपको फिगर ध्यान है सभी टूल के, बताइए। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही पीयूष बेटा, तू टेंशन ना लो, ठीक है, मैं आपको बता रहा हूँ ना, आपका सिलेक्शन आने वाला है, बस आप बस हर बार थोड़ी मेहनत बढ़ा दो, कोई बात नहीं, थोड़ी मेहनत बढ़ा दो, मैं गारंटी लेता हूँ एक दिन पीयूष यहीं पर मैसेज कर रहा होगा मुझे कि सर मेरा यहाँ हो गया है, गारंटी ले लो। पीयूष की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ऐसे कई सारे बच्चे हैं, तो जिसका नाम सामने दिख गया वाली बात है, ये तो पीयूष है, उत्कर्ष है, ऐसे कई सारे बच्चे जो रेगुलरिटी से मेंटेन करे हुए हैं अपने आप को, और मैं गारंटी दे रहा हूँ जिस तरह, क्योंकि मुझे दिख जाता है कौन कितना एक्यूरेट आंसर करता है, ठीक है ना, तो इसलिए टेंशन नहीं, बेझिझक होके आप तैयारी करो। मतलब बाकी किसी को मैं बोलूँ ना बोलूँ, लेकिन आप लोगों को मैं बोल रहा हूँ कि तैयारी करो, आप लोग सिलेक्शन के बहुत नज़दीक हैं, बस वही इधर उधर इधर उधर की बात है। इवन जसवीर भी रेगुलर स्टूडेंट है, ठीक है ना। तो याद रखिए fuller is the correct answer बच्चों, fuller is the correct answer, clear है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्योंकि पता चलाता है किस क्वालिटी ऑफ क्वेश्चन के आंसर, देखो थोड़ी बहुत सिली मिस्टेक से ही सिलेक्शन रुक रहा होता है और कुछ नहीं, ठीक है ना। तो सिली मिस्टेक्स को अवॉइड करने की कोशिश करो। जैसे जैसे औरों के सिलेक्शन हो रहे हैं, जो आपको अंदर बेचैनी हो रही है, उस चीज को अपने कंसंट्रेशन में डालो, ये डालो कि नहीं, बस ये सोचो कि उसका हो गया ना, मेरा भी होने वाला है, बस ये बिलीफ अपने आप को दिलाओ, बाकी कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। इमोशंस को नहीं रोक सकते, ये फालतू की बातें हैं, हम बोले कि नहीं नहीं पॉजिटिव सोचो, ये सोचो, हर तरह के भाव आपके अंदर आएंगे आएंगे और वो ठीक है, ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। आपको जलन भी मचेगी, चिढ़ भी मचेगी, फ्रस्ट्रेशन भी होगी, सब कुछ होगा, कोई दिक्कत नहीं है, बट एट द एंड क्या है, करना है, क्लियर है। The platen velocity in high velocity forming varies, तो बच्चों ये याद रखिएगा, हाई वेलोसिटी फॉर्मिंग प्रोसेस, ये हाई वेलोसिटी फॉर्मिंग प्रोसेस पे ना क्वेश्चन कई बार आए हुए हैं, मतलब स्टेट लेवल एग्जाम में स्पेशली, बाकी कहीं यूज नहीं होता है लेकिन स्पेशली आए हुए हैं। तो कुछ क्वेश्चन जो है हाई वेलोसिटी फॉर्मिंग के ऊपर जरूर देख के चले।
ठीक है, तो दैट इज लाइक आपका जैसे यहाँ स्पीड पूछ लिया उसने कि आपकी जो वेलोसिटी होती है वो कितनी होती है, रेंज क्या होती है, तो याद रखिएगा रेंज आप ऐसे याद रख सकते हैं 10 से 20 मीटर पर सेकंड, बट याद रखिएगा मेरे हिसाब से हाई वेलोसिटी फॉर्मिंग प्रोसेस को पढ़ के जरूर चले। मैं सर को भले ही बोलूंगा, वैसे सर ने पढ़ा रखा है ये, ठीक है ना। चलिए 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 next question, which is forging defect, which is forging, ये तो बहुत, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमेशा से। कास्टिंग डिफेक्ट तो डिफेक्ट तो आपको पता ही है पूरे प्रोडक्शन में ऑलवेज इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको पूछ रहा है that is, uh, cold shut, misrun, एजिटिंग, एजिटरिंग जिसे एलिगेटरिंग, सॉरी एलिगेटरिंग मतलब जैसे इस तरह का जॉ बन जाते हैं जब ना, ठीक है ना। तो एलिगेटरिंग, स्लैग इंक्लूजन, तो बच्चों सबको पता है इनमें ये फॉर्जिंग डिफेक्ट नहीं है, ये फॉर्जिंग डिफेक्ट नहीं है, समझ रहे ना, ये सबको पता है ये दो फॉर्जिंग डिफेक्ट नहीं है हमारे। अब है कोल्ड शट और एलिगेटरिंग, बच्चों बताइए इनमें से कौन सा डिफेक्ट जो है वो फॉर्जिंग डिफेक्ट है, इनमें से कौन सा जो है वो फॉर्जिंग डिफेक्ट है। भाई सैग स्लैग इंक्लूजन आपने देखा है वो वेल्डिंग में होता है हमारे, ठीक है। मिश्रण जो है वो आपने कास्टिंग में देखा है। इवन कोल्ड शट में भी कंफ्यूजन क्रिएट होता है, क्योंकि कोल्ड शट भी आपने कहाँ देखा है बताएं, कोल्ड शट भी देखा है ना, कास्टिंग में देखा है कोल्ड शट, और कहाँ देखा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास बच्चों याद रखिए एलिगेटरिंग जो है हमारा हमें रोलिंग या इस तरह के फॉर्म में देखने को मिलता है, फॉर्जिंग या रोलिंग जैसे में, ठीक है। लेकिन याद रखिए कोल्ड शट जो है एलिगेटरिंग जो ये हमारा मेनली हमें देखने को मिलता है जब आप प्रेस करते हो किसी चीज को, तो ये हमें रोलिंग में देखने को मिलता है एलिगेटरिंग डिफेक्ट, ये रोलिंग डिफेक्ट है बच्चों। हमें ये पूछ रहा है फॉर्जिंग डिफेक्ट, नहीं तो ज्यादातर बच्चों ने जैसे एलिगेटरिंग आंसर किया मैं इसलिए बता रहा हूँ। एलिगेटरिंग जो है वो हमारा आंसर जो है वो रोलिंग डिफेक्ट है। लेकिन कोल्ड शट जैसे मैंने आपको बोला कि कोल्ड शट और कहाँ देखने को मिलता है, तो याद रखिए बच्चों, तो कोल्ड शट हमारा जो है वही है इसका फॉर्जिंग डिफेक्ट। तो बच्चे जनरली इसको टिक नहीं करते हैं कास्टिंग का समझ के, ठीक है ना। बट अगर आप दूसरे ऑप्शन जिससे कंफ्यूज हो रहे हो उसके अगर आप देखोगे तो वो रोलिंग डिफेक्ट है एलिगेटरिंग आपका, तो तब आपको ऑटोमेटिकली समझ में आएगा कि ये मैं गलत कर रहा था, that is a cold shut is the correct. देखो ये दो तो साफ साफ हटा दिए होंगे सभी बच्चों ने, मुझे पता है, लेकिन प्रॉब्लम होती है इन दोनों में क्योंकि कोल्ड शट आपने वहां भी पढ़ा है, ठीक है ना। तो that is the correct answer, A ही इसका करेक्ट आंसर है, क्लियर है, ए ही इसका करेक्ट आंसर है। और एलिगेटरिंग रोलिंग डिफेक्ट के लिए ध्यान रखिएगा, वो उसमें बहुत ज्यादा पूछा जाता है।
Next, most important process variable in metal working. इनमें से सब मेटल वर्किंग में बच्चों सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो पैरामीटर है या वेरिएबल है वो कौन सा है पता है? इनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पैरामीटर और वेरिएबल कौन सा है बच्चों? प्रेशर, टेम्परेचर, फ्रिक्शन या मटेरियल ऑफ कंपोनेंट, जल्दी बताएँ। Most important process variable in metal working, किसी भी मेटल वर्किंग प्रोसेस में, किसी भी मेटल वर्किंग प्रोसेस में, किसी भी मेटल वर्किंग प्रोसेस में प्रेशर, टेम्परेचर, फ्रिक्शन या मटेरियल ऑफ कंपोनेंट, जल्दी बताएँ। Material of component, friction, temperature. देखो वेरिएबल जो है वो फ्रिक्शन तो नहीं है, सबसे पहली बात इसको तो हटा दें हम लोग, फ्रिक्शन तो नहीं है। अब इंपॉर्टेंट मैट, किसी भी मेटल वर्किंग में बच्चों आपको पता है मेटल वर्किंग दो भागों में डिवाइड करी गई है, हॉट वर्किंग और कोल्ड वर्किंग करी है ना, एंड कोल्ड वर्किंग। अब ये हॉट और कोल्ड वर्किंग आपने किस पैरामीटर को वेरी करके करी है, सिंपल सी बात, यही आंसर मिल जाएगा आपको। हॉट वर्किंग और कोल्ड वर्किंग किस पैरामीटर को, टेम्परेचर है ना, आपने टेम्परेचर के वेरिएशन से ही प्रोसेस को डिवाइड किया है, and that is the correct answer, that is the correct answer. समझ में आई बात, that is the correct answer. Very good. Next, hot working temperature of a tin in degree Celsius, hot working temperature of tin in degree Celsius बताएं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तो बताएं hot working temperature of a tin in degree Celsius. ये डेटाबेस क्वेश्चन बच्चों पेपर में पूछा गया है, लेकिन टिन का डिग्री सेल्सियस में टेम्परेचर क्या होता है, हॉट वर्किंग टेम्परेचर क्या होता है, जल्दी बताएं। डिग्री सेल्सियस में पूछ रहा है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, सबका अंदाजा 27 is the correct answer. In which extrusion process higher extrusion force is required, इनमें से किस एक्सट्रूजन प्रोसेस में ज्यादा एक्सट्रूजन फोर्स जो है वो रिक्वायर्ड होता है, डायरेक्ट में, इनडायरेक्ट में, हाइड्रोस्टैटिक में, या इनडायरेक्ट और हाइड्रोस्टैटिक में? ये भी अच्छा क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है ना। डायरेक्ट में, इनडायरेक्ट में, हाइड्रोस्टैटिक में। देखो हाइड्रोस्टैटिक में सबसे कम प्रेशर रिक्वायर्ड होता है बच्चों, क्योंकि वहाँ हाइड्रोलिक प्रेशर काम करता है और इसीलिए हम लोग यूज भी करते हैं। बट जो हायर एक्सटर्नल फोर्स रिक्वायर्ड होता है वो इनडायरेक्ट में होता है, वो इनडायरेक्ट में होता है, ठीक है ना। हायर एक्सट्रूजन फोर्स जो रिक्वायर्ड होता है वो इनडायरेक्ट में होता है, डायरेक्ट में नहीं, हमें इनडायरेक्ट में, याद रखिएगा। ये फोर्स वो नहीं है कि किसमें सबसे ज्यादा फोर्स जनरेट होता है, वो ये कह रहा है रिक्वायर्ड, रिक्वायर्ड मतलब आपके द्वारा जो रिक्वायर्ड है, ठीक है ना। आ, लेकिन एक चीज, एक चीज है ना, हमारा डायरेक्ट प्रोसेस आएगी तो एक सेकेंड ना, बट डायरेक्ट और इनडायरेक्ट का कंफ्यूजन हो रहा है थोड़ा सा। Higher extrusion force, higher extrusion force हमारा अगर हम बोलेंगे तो हमारा क्योंकि, अ, इन-, हमारा मटेरियल स्टेशनरी रहेगा ना इनडायरेक्ट में, मटेरियल हमारा स्टेशनरी रहता है और, अ, वो हमारा जो प्लंजर है वो डाई जो है वो मूव करता है इसमें, ठीक है, इनडायरेक्ट में। हम्म, हम्म, मेरे हिसाब से इसमें जो है ये तो छोड़ दो, ये दोनों ऑप्शन तो है नहीं, ये तो ऑप्शन है नहीं। थोड़ा डायरेक्ट इनडायरेक्ट में एक कंफ्यूजन ये हो रहा है कि डायरेक्ट में जो है हमारा उल्टा होगा ना, ये मूव करेगा, extrusion process higher extrusion force required. मेरे हिसाब से डायरेक्ट होना चाहिए इसका आंसर, मेरे हिसाब से इसका आंसर बच्चों डायरेक्ट होना चाहिए, क्योंकि डायरेक्शन में इनडायरेक्ट में ना फ्रिक्शन फोर्स हमारा कम हो जाता है क्योंकि मटेरियल मूव नहीं करता, ठीक है। इसका आंसर मेरे हिसाब से, अ, डायरेक्ट होना चाहिए, करेक्ट करिएगा इसे, डायरेक्ट होना चाहिए ड्यू टू हाई फ्रिक्शन, और यहाँ इनडायरेक्ट में जो होता है वो लेस फ्रिक्शन होता है। तो A is the correct answer, ठीक है, इसको करेक्ट करिएगा, लग जाता है पता कि कौन सा थोड़ा सा गलत जा रहा है, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ जो है वो ए आंसर करिएगा, कंसेप्ट उल्टा बैठ रहा था नहीं तो ना। चलिए, in hydrostatic extrusion process which property increases, एक हाइड्रोस्टैटिक एक्सट्रूजन प्रोसेस में कौन सी प्रॉपर्टी इंक्रीज करती है बच्चों? ब्रिटलनेस, डक्टिलिटी, ये अच्छा क्वेश्चन है। ब्रिटलनेस, डक्टिलिटी, मेलिबिलिटी या सरफेस फिनिश, आसानी से बता दोगे आप क्योंकि हाइड्रोस्टैटिक की बात हो रही है, मतलब फ्लूइड का प्रेशर का प्रयोग करके हम लोग कौन सी प्रॉपर्टी को यहाँ पे इंक्रीज कर सकते हैं, इंप्रूव कर सकते हैं। बताइए, हाइड्रोस्टैटिक प्रोसेस से हम लोग कौन सी प्रॉपर्टी को इंक्रीज करते हैं, जल्दी बताएँ। इसमें भी तुक्का मत मारिएगा, मतलब पता है तो ही आंसर को भी तरफ जाइएगा, नहीं तो रहने दीजिएगा। देखो अब यहाँ पे भी generally hydrostatic extrusion which property increases बच्चों, तो जो प्रॉपर्टी इंप्रूव होगी वो कौन सी है? यहाँ पे मैक्सिमम बच्चे आंसर कर रहे हैं ब्रिटलनेस तो कहीं से भी नहीं है बच्चों, ब्रिटलनेस तो हटा दो आप, ये तो है ही नहीं आंसर, ना ही मेलेबिलिटी में फर्क पड़ता है। जो कंफ्यूजन आपको हो सकता है मैं आपको हटा देता हूँ कंफ्यूजन, ए और सी तो हटा दो आप ऑप्शन में, किसी ने नहीं दिया है।
तो जो कंफ्यूजन हो सकता था वो बी और डी में ही हो सकता था, और वही सबने कंफ्यूजन क्रिएट किया है, ठीक है ना। अब जनरली क्या है कि हाइड्रोस्टैटिक का अं-, अंदाजा लेके सब लोग आंसर ये करते हैं कि हाइड्रोस्टैटिक की अगर हम बात कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि वाटर कॉन्टैक्ट में आएगा तो सरफेस फिनिश अच्छा मिलेगा हमें। तो ऐसा नहीं है बच्चों, यहाँ पे जो इम्प्रूव करता है, ये आंसर सिर्फ आपके अप्रोच के लिए ही है कि आप गलत आंसर टिक कर दें, लेकिन याद रखिए हाइड्रोस्टैटिक एक्सट्रूजन जो प्रॉपर्टी इंप्रूव करता है वो है डक्टिलिटी, वो है ductility, that is B is the correct answer, ठीक है ना। तो जिनका भी बी आंसर टिक था, जो काफ़ी बच्चों ने दिया भी है, वो बिल्कुल सही दिया है और ये पेपर में आया भी है क्वेश्चन, ठीक है। समझ में आया बच्चों बात, क्लियर हो यहाँ पे सबको? वेरी गुड वेरी गुड। चलिए लास्ट क्वेश्चन मैं लेता हूं आज का, इसका आंसर बताइए। When in tube sinking floating mandrel, tube sinking floating mandrel, ये वही है बच्चों जिससे हमने ट्यूब क्रिएट की थी, ठीक है। तो यहां पे आपसे पूछ रहा है neither thickness of tube remains constant nor inner finish will improve. Thickness of tube remains constant but not inner finish will improve. Thickness of tube does not remain constant but surface finish will, will improve, या tube thickness remains constant and surface finish will improve. तो बताएं बच्चों, जल्दी बताएं, what will be the correct answer. अगर आप ट्यूब सिंकिंग में यूज कर रहे हो मैंड्रेल तो उससे आपको क्या बेनिफिट यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा आपका फ्लोटिंग मैंड्रेल होने से थिकनेस ऑफ ट्यूब आपका चेंज नहीं होता है बच्चों, क्योंकि ट्यूब की थिकनेस थोड़ी ना कम ज्यादा करनी है हमें, तो thickness of tube remain correct, मतलब कांस्टेंट, ठीक है। तो इसलिए ऑप्शन जो है वो ये दोनों तो हट जाते हैं, ठीक है। Tube thickness will remain constant but surface finish improve होगा या नहीं, तो याद रखिए बच्चों surface finish will not improve. तो याद रखिए यहाँ पे but not surface finish will improve, तो B is the correct answer, B is the correct answer कि हमारे पास थिकनेस ऑफ ट्यूब तो कांस्टेंट रहती है, लेकिन हमारा सरफेस फिनिश जो है, इनर फिनिश जो होती है, वो इंप्रूव नहीं हो पाती है इससे। क्लियर है? तो जो लोग डी आंसर कर रहे हैं वो थोड़ा सा चेंज करें आंसर को, सरफेस फिनिश इंप्रूव नहीं होता है, ठीक है। चलिए लास्ट बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ले रहा हूं, देखिए सब लोग कितने सही आंसर करते हैं इस क्वेश्चन को। कॉगिंग, कॉगिंग वर्ड आपने सुना है बच्चों, कॉगिंग, ठीक है, इंपॉर्टेंट है पेपर के लिए। आपसे पूछ रहा है कि cogging which is also called as drawing out, cogging जिसको हम ड्राइंग आउट भी कहते हैं, इज बेसिकली, कॉगिंग क्या है बच्चों? ओपन डाई फॉर्जिंग ऑपरेशन है, क्लोज्ड डाई फॉर्जिंग ऑपरेशन है, इंप्रेशन डाई फॉर्जिंग ऑपरेशन है, या होल्ड डाई फॉर्जिंग ऑपरेशन है? जल्दी बताएं।
कॉगिंग जो है वो हमारा किस तरह का फोर्जिंग ऑपरेशन है? ओपन डाई है, क्लोज डाई है, इंप्रेशन डाई है या होल्ड डाई है? कल भी मैं आपके लिए प्रोडक्शन के क्वेश्चन लाऊँगा, थोड़ा प्रोडक्शन रिवाइज कराना बहुत जरूरी है आप लोगों को, क्योंकि यानी इन, इन पेपरों में प्रोडक्शन में बहुत फर्क पड़ने वाला है। बताएँ कॉगिंग जो है वो किस तरह का प्रोसेस है? ड्राइंग आउट, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, काफी बच्चों का सही है और जो कि बिल्कुल सही बात है। It's an open die forging operation, याद रखिएगा, it's an open die forging operation, ये एक ओपन डाई फॉर्जिंग ऑपरेशन है बच्चों। क्लियर है, समझ में आई बच्चों बात? वेरी गुड, वेरी गुड। तो कल बच्चों मैं आपसे कुछ मशीनिंग और कुछ इस तरह के क्वेश्चन लूँगा, बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे कल डिस्कस, ठीक है। तो तैयार रहिएगा रिवाइज करके। अब क्या रिवाइज, एग्जैक्ट टॉपिक नहीं बताऊँगा, नहीं तो फिर तो आप बिल्कुल ही माहिर हो जाएँगे, ठीक है ना। कल करेंगे हम लोग, चलो थोड़ा सा बता देता हूँ मैं, अ, थोड़ा सा अनकन्वेंशनल मशीनिंग की तरफ फोकस करूँगा, क्योंकि उसके पेपर में बहुत क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना, और आएँगे आएँगे कंफर्म आएँगे, तो कल लेंगे उन क्वेश्चंस को। चलिए, थैंक यू वेरी मच। और प्लीज़ जिनका भी एनएचपीसी में हो गया है बच्चों, तुरंत अपना रिजल्ट भेजिए, ठीक है ना। Thank you very much.